सब्सक्राइब कीजिए YouTube channel Kuchaman online classes और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज से हम शुरू करने जा रहे हैं सामाजिक अध्ययन को टॉपिक वाइज पढ़ना। सबसे पहले हम लेकर आए हैं दोस्तों भारतीय संविधान एवं लोकतंत्र का टॉपिक, जिसके अंदर हमारा सबसे पहला टॉपिक है आज का, वो है दोस्तों भारत जो भारतीय संविधान है उसका निर्माण और उसकी विशेषताएं। दोस्तों क्वेश्चन रहेंगे और क्वेश्चन किससे रहेंगे, कक्षा 6 से 12 तक की जो एनसीईआरटी की पुस्तकें होती है उनसे जो क्वेश्चन है वही क्वेश्चन यहां पर आपको मिलेंगे। सार है दोस्तों एनसीईआरटी की क्वेश्चन है जो वो बुक्स होती है उनका सार आपको क्वेश्चनों के रूप में यहां पर मिलेगा। महत्वपूर्ण प्रश्न रहेंगे जो एक गत एग्जामों के अंदर विभिन्न एग्जामों के अंदर पूछे गए हैं, वही क्वेश्चन आपको वीडियो के माध्यम से मैं उपलब्ध कराऊंगा। तो दोस्तों अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रतिदिन अगर क्वेश्चन पाना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। चलते हैं दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है भारतीय संविधान के निर्माण एवं विशेषताएं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दोस्तों, निम्न में से किसने भारत की रियासतों को एकीकृत करने में निर्णायक भूमिका निभाई थी? सीटेट के अंदर दो बार पूछा गया क्वेश्चन है ये दोस्तों। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने, सी राजगोपालाचारी ने या जवाहरलाल नेहरू ने। तो आपका सही आंसर रहेगा सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। भारत की रियासतों को एकीकृत करने में निर्णायक भूमिका सरदार वल्लभ भाई पटेल ने निभाई थी। भारत का संविधान कब अपनाया गया था? तीन एग्जामों के अंदर पूछा गया 2018 के अंतर्गत। जो भारतीय संविधान है वो कब अपनाया गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन भारत की संविधान सभा में मसौदा समिति के अध्यक्ष थे? कौन थे मसौदा समिति के अध्यक्ष? Doctor B R Ambedkar, doctor Bhimrao Ambedkar जो मसौदा समिति बनी थी उसके अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं किया गया है? इनमें से किसका उल्लेख है जो भारत के संविधान में उल्लेख नहीं है दोस्तों? राजनीतिक दलों के नाम का। बाकी यहां पर हम देखिए दोस्तों, दो नंबर ऑप्शन आपका सही है। सरकार का ढांचा, नागरिकों के अधिकार, राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के नाम, इनका है जो संविधान में उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान सभा का अध्यक्ष था? भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष कौन बने थे? 2018 सीटेट में पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों, लोकतंत्र में चुनावों के संबंध में निम्नलिखित दो कथनों पर विचार कीजिए। प्रतिनिधित्व लोकतंत्र में लोग अपने प्रतिनिधियों को चुनकर अप्रत्यक्ष रूप से भाग लेते हैं और वे प्रतिनिधि पूरे देश के लिए कानून और नियम बनाते हैं। सरकारें नियमित चुनाव द्वारा बदली जा सकती है। तो इनमें से सही कौन सा है, गलत कौन सा है, वो आपको क्या करना है यहाँ पर बताना है। समझिए दोस्तों, प्रतिनिधित्व लोकतंत्र में लोग अपने प्रतिनिधियों को चुनकर अप्रत्यक्ष रूप से भाग लेते हैं और वे प्रतिनिधि पूरे देश के लिए कानून और नियम बनाते हैं। तो यहाँ पर आपका ए और बी दोनों ऑप्शन सही है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। राज्य की विधायिका अंग से अभिप्राय है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, कानून लागू करने के लिए उत्तरदायी नौकरशाह, नागरिकों द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि, देश का प्रतीक नागरिक। तो राज्य की विधायिका अंग से अभिप्राय क्या है दोस्तों? नागरिकों द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों, विकलांगता अधिनियम 1955 के किस प्रावधान का पालन विद्यालय नहीं कर रहा है? विकलांगता अधिनियम 1955 के किस प्रावधान का पालन है जो विद्यालय नहीं कर रहा है दोस्तों? रैंप वाले सार्वजनिक स्थानों व भवनों तक सुरक्षित पहुँच। तीन नंबर ऑप्शन यहाँ पर आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फौजदार कानून के अंतर्गत मामले के निवारण के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है दोस्तों? तो सही कथन में आपको बता देता हूँ, बाकी कथनों से हमें क्या मतलब दोस्तों जो एग्जाम में आया हुआ है वही बताएँ। 2016, 2017, 2019 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों। ऑप्शन एक आपका सही रहेगा। सबसे पहले पुलिस के साथ पास प्रथम सूचना रिपोर्ट प्राथमिकी दर्ज कराई जाती है और उसके बाद ही अदालत में मामला दर्ज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। संवैधानिक उपचार का अधिकार के अंतर्गत क्या शामिल है? संवैधानिक उपचार का अधिकार के अंतर्गत क्या शामिल किया गया? 2015 2018 के अंदर ये क्वेश्चन है जो पूछा गया है दोस्तों। संवैधानिक उपचार का अधिकार के अंतर्गत है तो दोस्तों चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा यहाँ पे। यदि किसी नागरिक को लगता है कि राज्य द्वारा उसके किसी मौलिक अधिकार का उल्लंघन हुआ है तो वह अदालत में जा सकता है। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। हिंदू उत्तराधिकारी संशोधन अधिनियम 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से क्या सत्य है? हिंदू उत्तराधिकारी संशोधन अधिनियम 2005 के अनुसार निम्न में से क्या सत्य है? 2014 2016 के अंदर पूछा गया दो भर्तियों के अंदर, और आपका एक नंबर ऑप्शन सही है। पुत्रों, पुत्रियों और उनकी माताओं का पारिवारिक संपत्ति में बराबर का हिस्सा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 है दोस्तों, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अस्पृश्यता के कारण किसी अयोग्यता को लागू करना कानून के अनुसार एक दंडनीय अपराध होगा? कौन सा अनुच्छेद कहता है दोस्तों ये? कौन सा अनुच्छेद कहता है आपका? ये अनुच्छेद कहता है अनुच्छेद सत्रह दोस्तों। ऑप्शन नंबर चार आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। लोकतंत्र में संचार माध्यम माध्यम एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कैसी भूमिका निभाते हैं संचार माध्यम? देश और संसार के बारे में समाचार देने और उनमें होने वाली घटनाओं का चर्चा करने में। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भारतीय संविधान के किस खंड को अक्सर संविधान की अंतरात्मा कहा जाता है? किस खंड को कहा जाता है अंतरात्मा? संविधान की प्रस्तावना को। संविधान की प्रस्तावना है उसको अंतरात्मा कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सभी भारतीयों को मतदान का अधिकार होना चाहिए, चाहे उनका सामाजिक आर्थिक स्तर कुछ भी हो। यह विचार किसके द्वारा रखा गया था दोस्तों? बी आर अंबेडकर द्वारा, भीमराव अंबेडकर के द्वारा रखा गया था। सभी भारतीयों को मतदान का अधिकार होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। हालाँकि भारत ने स्वतंत्र होने के बाद सार्वभौम वयस्क मताधिकार की प्रक्रिया का चयन किया। कुछ मानदंडों के आधार पर कुछ संप्रभु राष्ट्रों में इसे रोक लिया गया। निम्नलिखित में से कौन सा उन मानदंडों में से एक नहीं है? धर्म, लिंग, संपत्ति या शिक्षा? तो संपत्ति के आधार पर यह नहीं है दोस्तों, इसके आधार पर कहीं नहीं रोका गया। धर्म, लिंग और शिक्षा के आधार पर रोका गया है बहुत जगह दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, भारतीय संविधान सभा की स्थापना कब की गई थी? जो संविधान सभा हुई थी उसकी स्थापना कब की गई थी दोस्तों? तो उसकी स्थापना की गई थी 9 दिसंबर 1946 को। 9 दिसंबर 1946 को की गई थी। 2013, 2016 और 2017 के अंदर पूछा गया क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। संविधान सभा में सदस्यों का चुनाव कैसे होता है? संविधान सभा में सदस्यों का चुनाव कैसे हुआ था दोस्तों? तो कैसे हुआ था दोस्तों? प्रांतीय सभाओं के द्वारा। चार नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पर सही रहेगा। संविधान सभा के सदस्यों का निर्वाचन प्रांतीय विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? संविधान सभा की जो प्रथम बैठक हुई थी उसकी अध्यक्षता किसने की थी? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने। तीन नंबर ऑप्शन। पाँच बार, पाँच बार 2014 से लेके रेगुलर पाँच भर्तियों के अंदर पूछा गया क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
संविधान सभा के चुने हुए स्थायी अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष किसको चुना गया था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष कौन थे? जो संविधान निर्मात्री सभा थी उसके अध्यक्ष कौन बने थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा के सम्मुख संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? जो संविधान सभा के सम्मुख जो संविधान की प्रस्तावना थी उसका प्रस्ताव किसने रखा था? जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा था? दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा दोस्तों। कुल बारह अधिवेशन इसके अंतर्गत हुए थे, यह भी याद रखना दोस्तों। जो संविधान बना था, निर्माण हुआ था, उसके अंदर बारह अधिवेशन हुए थे, दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन में। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। भारतीय संविधान के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार कौन थे? संवैधानिक सलाहकार कौन थे दोस्तों भारतीय संविधान के निर्माण के समय? B N Rao, Benegal Narasimha Rao, Benegal Narasimha Rao, B N Rao थे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए लिया गया, क्यों लिया गया दोस्तों 26 जनवरी को लागू करने का? कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सूची दी गई है, सूची एक और दो को आपको सुमेलित करके सही आंसर का चुनाव करना है दोस्तों। तो चलते हैं दोस्तों, संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष कौन बने? तो संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष बने थे दोस्तों एच सी मुखर्जी। एक का चार होगा दोस्तों, एक का क्या होगा? चार। नेक्स्ट है दोस्तों, प्रारूप समिति के मूलतः एकमात्र कांग्रेसी सदस्य कौन थे? प्रारूप समिति के एकमात्र कांग्रेसी सदस्य के एम मुंशी। तो बी का दो तीन हो गया, एक का चार हो गया। तीसरा देखते हैं, राजस्थान की रियासतों का प्रतिनिधित्व करने वाली संविधान सभा के सदस्य कौन थे? कौन थे दोस्तों? वीटी, वीटी कृष्णमाचारी। और नेक्स्ट है संघ संविधान समिति के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों चार तीन एक और दो। तो सही ऑप्शन देखते हैं यहाँ पे, हमारा ऑप्शन राइट हो जाएगा यहाँ पे दो नंबर, चार तीन एक दो। नेक्स्ट में चलते हैं। भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था। भारतीय संविधान सभा का गठन कब किया गया था दोस्तों? कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत। तीन नंबर ऑप्शन है जो आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट क्या कहती है? क्या कहती है? भारत सरकार अधिनियम 1919 का आधार बनी। यहां पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोस्तों। मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट है वो भारत सरकार अधिनियम 1919 का क्या बनी थी? आधार बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से भारत सरकार अधिनियम 1919 के बारे में असत्य कथन को चिन्हित कीजिए। कौन सा कथन है जो असत्य है दोस्तों? तो पहला ही कथन आपका असत्य है और एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। यह अधिनियम मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम के नाम से भी जाना जाता था, नहीं जाना जाता था। इस अधिनियम में केंद्रीय व प्रांतीय विषयों को अलग कर दिया गया था, सही है ये। भारत सरकार अधिनियम 1919 1921 में लागू हुआ, यह भी सही है। मोंटेग्यू भारत के राज्य सचिव एवं लॉर्ड चेम्सफोर्ड भारत के वॉइसराय थे। नेक्स्ट की ओर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है, भारत सरकार अधिनियम 1935 के मुख्य तत्वों में सम्मिलित थे। क्या क्या सम्मिलित थे दोस्तों? एक संघ का प्रावधान सम्मिलित था, प्रांतों को स्वायत्तता देना यह भी सम्मिलित था, प्रांतों में द्विशासन की प्रस्तावना नहीं था, केंद्रीय विधायिका को संप्रभुता प्रदान करना यह भी नहीं था। तो एक और दो ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भारत सरकार अधिनियम 1935 निम्नलिखित में से किसकी रिपोर्ट पर आधारित था? Cabinet mission, Cripps commission, Rowlatt commission, Simon commission. तो सही आंसर भारत सरकार अधिनियम 1935 निम्नलिखित में से किसकी रिपोर्ट पर आधारित था? साइमन कमीशन की रिपोर्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार अधिनियम 1935 में 35 ने समाप्त की, क्या समाप्त की थी दोस्तों? प्रांतीय द्वैत शासन व्यवस्था को। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट क्यों महत्वपूर्ण है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि यह भारतीय संविधान का प्रमुख स्रोत है। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने भारत सरकार अधिनियम 1935 को गुलामी का अधिकार पत्र कहा था? निम्नलिखित में से किसने भारत सरकार अधिनियम 1935 को गुलामी का अधिकार पत्र कहा था दोस्तों? किसने कहा था? जवाहरलाल नेहरू ने। एक नंबर ऑप्शन आपका यहां पे क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और अंतिम क्वेश्चन है, भारतीय शासन अधिनियम 1935 के द्वारा स्थापित संघ में अविशिष्ट शक्तियां किसे दी गई थी? अविशिष्ट शक्तियां गवर्नर जनरल को। ऑप्शन दो सही रहेगा दोस्तों। तो दोस्तों ये थे 35 क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भारतीय संविधान है उसके भारतीय संविधान के निर्माण और विशेषताओं से संबंधित। दोस्तों इनको वन लाइनर बनाकर आप अपने नोटबुक में नोट करते जाइए। हर एक टॉपिक जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपके सामने यहां पर रहेगा सामाजिक अध्ययन का। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके बताएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।